हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Bihar board study point Prince sir पे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि प्रतिदिन मैं आप लोगों के लिए लूसेंट बुक का एक्सप्लेनेशन लाता हूं और काफ़ी सरल लैंग्वेज में। तो आज का हमारा ये पार्ट चौदह है, यानी चौदह नंबर ये पार्ट बना है लूसेंट बुक का। और आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं ब्राह्मण साम्राज्य के बारे में। ब्राह्मण साम्राज्य और यवनों के बारे में पढ़ने वाले हैं, दो टॉपिक इसमें चलेंगे। तो जैसा कि कल आप लोग पढ़े थे कि मौर्य वंश का जो अंतिम शासक बृहद्रथ था, तो उसकी हत्या पुष्यमित्र शुंग ने एक सौ पचासी ईसा पूर्व में कर दिया और उसके बाद से मौर्य वंश समाप्त हो गया। तब पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश का स्थापना किया और उसी के बारे में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो एक नंबर क्वेश्चन है कि पुष्यमित्र शुंग किस जाति का था? तो वो ब्राह्मण जाति का था। कौन से जाति का था? ब्राह्मण जाति का। कौन? पुष्यमित्र शुंग। दूसरा है, शुंग शासकों ने अपनी राजधानी कहाँ स्थापित की? तो विदिशा में। शुंग शासकों ने अपनी राजधानी विदिशा में स्थापित की। तीसरा है, इंडो यूनानी शासक मिनांडर को किसने पराजित किया? तो उसका नाम था पुष्यमित्र शुंग। यहाँ पे इंडो यूनानी शासक क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि जो मिनांडर था वो यूनान का एक शासक था जिसने भारत पर आक्रमण करके यहाँ के कुछ स्थानों को अपने अधिकार क्षेत्र में ले लिया था, तो इसलिए वो इंडिया में रहने लगा था, इसलिए उसको इंडो और वो यूनानी था तो यूनानी, इंडो यूनानी शासक उसको कहा जा रहा था। तो उस मिनांडर को पराजित किया पुष्यमित्र शुंग ने। पुष्यमित्र शुंग ने कितना बार अश्वमेघ यज्ञ करवाया? तो उसने दो बार अश्वमेघ यज्ञ करवाया था। पांचवा है, पुष्यमित्र शुंग के अश्वमेघ यज्ञ को किसने संपन्न करवाया? मतलब कौन से पुरोहित थे जिन्होंने अश्वमेघ यज्ञ को संपन्न करवाया था पुष्यमित्र शुंग का? तो वो थे पतंजलि, जिनका आजकल बाबा रामदेव उन्हीं उन्हीं के नाम पे कंपनी चलाते हैं, पतंजलि के। अगला प्रश्न है छह नंबर, भरहुत स्तूप का निर्माण किसने करवाया? भरहुत स्तूप, तो वो भी करवाया था पुष्यमित्र शुंग ने। फिर है, शुंग वंश का अंतिम शासक कौन था? तो वो था देवभूति। देवभूति जो था वो शुंग वंश का अंतिम शासक था। देवभूति की हत्या कब और किसने की? तो तिहत्तर ईसा पूर्व में, तिहत्तर ईसा पूर्व में वासुदेव ने, वासुदेव ने इसकी हत्या कर दी देवभूति की। शुंग वंश के बाद किस वंश की स्थापना हुई? तो कण्व वंश। क्या होगा?
कि वासुदेव ने तिहत्तर ईसा पूर्व में देवभूति की हत्या कर दी और उसके बाद उसने कण्व वंश की स्थापना कर दी। तो शुंग वंश के बाद मगध की राजगद्दी पर बैठा कण्व वंश। दस नंबर है, कण्व वंश का अंतिम राजा कौन था? तो वो था सुशर्मा। कण्व वंश का अंतिम राजा सुशर्मा था। सुशर्मा की हत्या किसने और कब की थी? तो सुशर्मा की हत्या किया था सिमुक ने साठ ईसा पूर्व में। सिमुक ने किया था साठ ईसा पूर्व में। मगध की राजगद्दी पर कण्व वंश के बाद किस वंश की स्थापना हुआ? तो वह होता सातवाहन वंश। यानी सिमुक ने साठ ईसा पूर्व में सुशर्मा की हत्या की और उसके बाद उसने सातवाहन वंश की स्थापना की। तो समझ रहे हैं, देख रहे हैं ना, कोई भी वंश इस दुनिया में कोई भी हर कोई भी वंश जीवन भर के लिए नहीं होता है। तो इस सच्चाई को स्वीकार करना चाहिए कि एक न एक दिन सबका विनाश होता है। कि मौर्य वंश आया, फिर शुंग वंश आया, फिर कण्व वंश आया और फिर आ गया सातवाहन वंश। सातवाहन शासकों ने अपनी राजगद्दी राजधानी कहाँ स्थापित की? अब इन लोगों ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई? तो ये लोग बनाए थे प्रतिष्ठान में। प्रतिष्ठान एक जगह है जो गोदावरी नदी के किनारे महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिला में पड़ता है। महाराष्ट्र में एक औरंगाबाद जिला है और बिहार में भी औरंगाबाद जिला है। तो ये बिहार वाला नहीं, महाराष्ट्र का जो औरंगाबाद जिला है उसी में एक जगह है प्रतिष्ठान, उसको सातवाहन शासकों ने अपनी राजधानी बनाई थी। चौदह नंबर है, सातवाहन वंश के प्रमुख शासक कौन-कौन थे? तो सातवाहन वंश के प्रमुख शासक थे पहले सिमुक, दूसरे थे सातकर्णी, तीसरे थे गौतमी पुत्र सातकर्णी, चौथे थे वशिष्ठी पुत्र, पांचवे थे पुलुमावी और छठे थे यज्ञश्री सातकर्णी। मतलब देखिए, इन लोगों का नाम अपने माँ के नाम पर, मतलब जितने भी राजा होते थे ना अपने माँ के नाम पर ही अपना नाम रखते थे। लेकिन ऐसा नहीं है कि वे माँ के अनुसार ही उनका सारा राज्य चलता था। वो पितृ प्रधान राज्य था, मतलब पिता के बाद उसका बेटा ही राजा बनता था, लेकिन ये लोग नाम अपनी माँ के नाम पे रखते थे। अगला प्रश्न है, सातकर्णी ने कितने अश्वमेघ यज्ञ और राजसूय यज्ञ करवाया? तो दो अश्वमेघ यज्ञ करवाया सातकर्णी ने और एक राजसूय यज्ञ करवाया। अगला है, सातवाहन शासकों के समय के प्रसिद्ध साहित्यकार कौन थे? मतलब ये जो सातवाहन शासक थे इन लोगों के समय के सबसे प्रसिद्ध साहित्यकार कौन थे? तो दो आदमी थे, एक थे हाल और दूसरे थे गुणाढ्य। एक हाल थे और एक थे गुणाढ्य।
हाल और गुणाढ्य कौन सी पुस्तक की रचना की? इन्होंने कौन सी पुस्तक लिखी थी? तो वो पुस्तक है वृहत कथा। वृहत कथा को लिखे थे हाल और गुणाढ्य। फिर है अगला क्वेश्चन, सातवाहन शासकों ने किन किन मुद्राओं का प्रचलन किया? मतलब कौन कौन सी मुद्रा है जिनका इन लोगों ने प्रचलन किया, उसको आगे बढ़ाया। तो वो सिक्के हैं चांदी के सिक्के, तांबे के सिक्के, सीसा, पोटीन और कांसा। चांदी, तांबा, सीसा, पोटीन और कांसे के सिक्के चलवाए थे। उन्नीस नंबर है, सातवाहन शासक अपना सिक्का डालने में जिस शीशे का इस्तेमाल करते थे उसे कहाँ से मंगाया जाता था? यानी सातवाहन टाइम के जो राजा थे तो सिक्कों को जो बनाते थे शीशे का सिक्का, तो फिर वो उसमें का जो मटेरियल लगता तो कहाँ से मंगाते थे? तो ये लोग रोम से मंगाते थे। रोम जो इटली की राजधानी है। ब्राह्मणों को भूमि अनुदान देने की प्रथा का आरंभ किन शासकों ने सबसे पहले किया? मतलब ब्राह्मण जाति को भूमि अनुदान मतलब भूमि दान देना का प्रथा जो है किस शासकों ने शुरू किया? तो ये भी शुरू किए थे सातवाहन शासकों ने। ये लोग ब्राह्मणों को भूमि दान में देते थे आश्रम बनाने के लिए, ताकि वे बच्चों का पढ़ा सकें। इक्कीस नंबर है, सातवाहन शासकों की राजकीय भाषा क्या थी? तो प्राकृत। सातवाहन शासकों की लिपि क्या थी? ब्राह्मी। सातवाहन शासकों ने ग्रामीण क्षेत्रों में प्रशासन का काम किसको सौंपा? गौलमिक। यानी सातवाहन शासक क्या करते थे कि ग्रामीण क्षेत्रों में प्रशासन का काम जिसको देते थे उसको गौलमिक कहते थे। तो गौलमिक एक सैनिक टुकड़ी का प्रधान होता था। गौलमिक क्या है? तो एक सैनिक टुकड़ी का ये प्रधान होता था, छोटा सा सेना का, जिसमें नौ रथ, नौ हाथी, पच्चीस घोड़े और पैंतालीस पैदल सैनिक होते थे। तो इसको गौलमिक कहा जाता था। नौ रथ, नौ हाथी, पच्चीस घोड़े और पैंतालीस सैनिक होते थे। तो ये हमारा हो गया। अब आते हैं जिसका दूसरा टॉपिक आज हम पढ़ते हैं, भारत के यवन राज्य। यवन वही जिसको यूनानी कहते हैं, बार बार सिकंदर जहाँ का रहने वाला था। अब उसके बारे में थोड़ा पढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत पर आक्रमण करने वाले विदेशी आक्रमणकारियों का क्रम किस प्रकार है? मतलब सबसे पहले भारत पर कौन से विदेशी आक्रमण किए, फिर उसके बाद कौन किए, फिर उसके बाद कौन किए, इसको आपको लाइन बाय लाइन बताना है। तो सबसे पहले आए हिंद यूनानी, जो अभी हमने ऊपर पढ़ा था। दूसरा शक, जो हम लोग इसके अगले वाले वीडियो में पढ़ेंगे। तीसरा पहलव और चौथा कुषाण। पहला हिंद यूनानी, दूसरा शक, तीसरा पहलव और चौथा कुषाण।
दो नंबर प्रश्न है, सेल्यूकस के द्वारा स्थापित पश्चिमी तथा मध्य एशिया के विशाल साम्राज्य को किसने अक्षुण्ण बनाए रखा? मतलब सेल्यूकस के द्वारा जो पश्चिमी तथा मध्य एशिया के विशाल साम्राज्य को स्थापित किया गया था भारत में, वो कौन था जो उसको बचा के रखा था? तो वो था सेल्यूकस का उत्तराधिकारी। उत्तराधिकारी मतलब उसका बेटा था एंटियोक्स प्रथम। एंटियोक्स प्रथम। तीसरा प्रश्न है, किस यवन शासक के शासनकाल में विद्रोह के फलस्वरूप अनेक प्रांत स्वतंत्र हो गए? मतलब वह कौन सा यवन शासक था जिसके समय में जब विद्रोह हुआ तो उससे बहुत सारे राज्य उसके हाथ से निकल गए, स्वतंत्र हो गए। तो वो था एंटियोक्स प्रथम का बेटा एंटियोक्स द्वितीय, मतलब उसका बेटा था, ये अपने राज्य को नहीं बचा पाया जो उसके पिता ने बचाया। चौथा है, बैक्टीरिया के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो बैक्टीरिया के विद्रोह का नेतृत्व किया था डियोडोट्स ने, डियोडोट्स ने। पांच नंबर है, भारत पर सबसे पहले आक्रमण किस यवन शासक ने किया था? वह कौन सा यवन शासक था जिसने सबसे पहले भारत पर आक्रमण किया? तो वो था बैक्टीरिया का शासक डेमिट्रियस। डेमिट्रियस ने सबसे पहले भारत पर आक्रमण किया था, जो यवन शासक था। छह नंबर है, डेमेटरियस भारत पर आक्रमण कर किन किन जगहों को अपने अधिकार में ले लिया? यानी डेमेट्रियस जो था जिसने सबसे पहले भारत पर आक्रमण किया, तो आक्रमण करके कौन कौन सा जगह है जो अपने अधिकार में ले लिया? तो वो ले लिया अफगानिस्तान, क्योंकि पहले अफगानिस्तान भी भारत का ही अंग था, पंजाब और सिंध, सिंध जो इस समय पाकिस्तान में पड़ता है, इन तीनों जगहों को उसने अपने कब्जे में ले लिया। डेमेट्रियस अपनी राजधानी कहाँ बनाई? तो साकल। साकल जगह को डेमेट्रियस ने अपनी राजधानी बनाई थी और साकल को ही हिंदी यूनानी बैक्ट्रियाई यूनानी कहा जाता है। तो हिंदी यूनानी या बैक्ट्रियाई यूनानी किसे कहा गया है? तो कहेंगे साकल को। अगला प्रश्न है नौ नंबर, हिंद यूनानी, यहाँ पे हिंदू हो गया है मिस्टेक से, हिंद यूनानी रहेगा। हिंद यूनानी शासकों में सबसे अधिक विख्यात कौन हुआ? मतलब तो बहुत लोग आए लेकिन सबसे फेमस कौन हुआ? तो हुआ मिनांडर। दस नंबर है, मिनांडर ने बौद्ध धर्म की दीक्षा किससे ली थी? इसने भी बौद्ध धर्म को अपनाया था, तो किससे लिया था बौद्ध धर्म की शिक्षा? तो वो लिया था नागसेन से, जिसको नागार्जुन भी कहा जाता है, नागसेन या नागार्जुन।
ग्यारह नंबर है, मिनांडर के प्रश्न एवं नागसेन द्वारा दिए गए उत्तर एक पुस्तक के रूप में संग्रहित हैं। उस पुस्तक का नाम क्या है? यानी मिनांडर ने नागासेन से, नागसेन यानी नागार्जुन से बहुत सारे प्रश्न पूछा और वो उसका उत्तर देते गए और बाद में इसको एक पुस्तक के रूप में लिख दिया गया। तो उस पुस्तक का नाम क्या है? तो पुस्तक का नाम है मिलिंद पन्हो। मिलिंद पन्हो, मिलिंद पन्हो। बारह नंबर है, भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के किसने जारी किए? तो वो थे हिंद यूनानी। सबसे पहले इन्होंने ही भारत में सोने का सिक्का जारी किया। तेरह नंबर है, हिंद यूनानी शासकों ने भारत के पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत में यूनान की प्राचीन कला चलाई, उसे क्या कहते हैं? मतलब हिंद यूनानी शासक जो थे वो पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत में यूनान की प्राचीन एक कला चलाई, उसको क्या कहा जाता है? तो वो कहा जाता है हेलेनिस्टिक आर्ट, हेलेनिस्टिक आर्ट। चौदह नंबर है, भारत में पर्दे का प्रचलन किसने शुरू किया था? तो यूनानियों ने। यूनानियों ने सबसे पहले पर्दा का प्रचलन शुरू किया था। पर्दा समझ रहे हैं ना, मतलब मुंह को ढक के चलने का। यूनानियों के द्वारा चलाए गए पर्दा का प्रचलन किस नाम से प्रसिद्ध हुआ? तो वो था यवनिका। यवनिका नाम से वो फेमस हुआ। तो इस तरह यह भी टॉपिक हमारा समाप्त होता है। तो आप लोग रोज की तरह इसका भी आप लोग नोट्स बना लें और अच्छे से याद करें। फिर मिलते हैं अगले टॉपिक में। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें ताकि लोग इस चैनल से अधिक से अधिक जुड़ सकें। धन्यवाद।